हाय एवरीवन, आज मैं अंजलि आपको MORPHOLOGY OF FLOWERING PLANT का जो टॉपिक है PLACENTATION, उसको समझने के लिए और उसके सारे एग्जाम्पल्स लर्न करने के लिए ईजिएस्ट ट्रिक लेके आई हूँ, जिससे आप 5 मिनट में उस पूरे टॉपिक को समझ लेंगे और उसके एग्जाम्पल्स मेमोराइज कर लेंगे। सो let's start. हम स्टार्ट करते हैं। 5 मिनट की ये वीडियो रहेगी और हम इसमें पूरा PLACENTATION, उसके टाइप्स और उसके एग्जाम्पल्स क्या होता है सब समझ लेंगे और लर्न कर लेंगे। Let's start. तो PLACENTATION बेसिकली होता क्या है? PLACENTATION होता है the arrangement of ovule within the ovary. तो ओवरीज के अंदर ओव्यूल्स का अरेंजमेंट कैसे होता है उसे कहते हैं PLACENTATION. तो यहाँ पे हमारे पास 5 तरह की PLACENTATION है। आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं, MAP FB, MAP map और FB Facebook में लाइक। तो मैप, इसे M stand यहाँ मार्जिनल। तो फर्स्ट जो PLACENTATION है वो हमारी मार्जिनल PLACENTATION है। Second A stand for axile placentation, then P stand for parietal placentation, then F stand for free central placentation and B stand for basal placentation. तो 5 टाइप की जो PLACENTATION है आपने कैसे याद रख लिया है? MAP FB। So basically हमने क्या किया कि PLACENTATION क्या होता है वो जाना कि PLACENTATION क्या होता है, ओव्यूल्स का अरेंजमेंट ओवरी के अंदर। उसके 5 टाइप के जो PLACENTATION थे वो हमने कैसे याद किया, मैप FB, M से मार्जिनल, ए से एक्साइल, पी से पेराइटल, एफ से फ्री सेंट्रल एंड बी से बेसल। ये हमारे हो गए 5 टाइप के PLACENTATION. अब जानते हैं मार्जिनल में होता क्या है। मार्जिनल में बेसिकली क्या होता है, ये ओव्यूल जो होते हैं ऐसे रिज साइड में मार्जिन के अलोंग अरेंज होते हैं और रोज बनाते हैं। इसके एग्जाम्पल याद करने के लिए आप याद रख सकते हैं कि मार्जिनल आपने देखा भी होगा, ये रहा यहाँ पे इसका एग्जाम्पल डायग्राम के थ्रू। आपने पी में देखा होगा कि साइड में जो होते हैं ओव्यूल्स, जो उसकी वो गोल गोल हैं वो ओव्यूल्स है बेसिकली, वो अरेंज होते हैं रिज एंड पे, मार्जिन पे। तो ये इसका एग्जाम्पल आप ऐसे भी याद रख सकते हैं क्योंकि आपने इसे प्रैक्टिकली देखा है। नेक्स्ट है हमारी एक्साइल। एक्साइल PLACENTATION बेसिकली उनमें होता है जिनमें मल्टी लॉक्यूलर ओवरी होती है। लॉक्यूलर्स मतलब क्या है, ओवरी में कई सारे लॉक्यूल्स होते हैं, जैसे ये चैम्बर्स बनाते हैं, तो ये मल्टी लॉक्यूलर ओवरी में होती है। तो इसके एग्जांपल आप कैसे याद रख सकते हैं, यहाँ पे ओव्यूल्स कहाँ अटैच होते हैं, मल्टी लॉक्यूलर ओवरी में। इसके एग्जांपल आप टैल्क से याद कर सकते हैं, जैसे टैल्कम पाउडर आपने सुना होगा, टैल्कम पाउडर, तो आप टैल्क से याद रख सकते हैं। ए यहाँ पे हमारा एक्साइल दिखा रहा है, टैल्क यहाँ पे टी से एग्जाम्पल है टमाटो, एल से लेमन, सी से चाइना रोज। सो यहाँ पे आपके एनसीईआरटी के 3 एग्जाम्पल, यहाँ पे हम एनसीईआरटी के सारे एग्जाम्पल याद करेंगे सिर्फ 5 मिनट में। सो देखिए, मार्जिनल से आपको पी याद रहेगा, एक्साइल से टैल्क, टैल्क यहाँ पे talc, tomato, lemon and China rose. So 3 example हमारे एक्साइल के हो गए। नेक्स्ट है पेराइटल। पेराइटल में यूनिलॉक्यूलर ओवरी होती है, मतलब यहाँ पे हमारी कोई ऐसे सेप्टा नहीं होंगे, लॉक्यूल्स बनते हैं तो सेप्टा होते हैं, सेप्टा मीन्स वॉल। तो यहाँ पे ये यूनिलॉक्यूलर ओवरी में बनता है। तो कभी कभी क्या होता है कि फॉल्स सेप्टा, एक फॉल्स सेप्टा भी आ जाता है, जो क्या जिसे हम कहते हैं रेप्लम। ये इंपॉर्टेंट टर्म है रेप्लम। फॉल्स सेप्टा जो होती है पेराइटल PLACENTATION में आती है, ये आ जाती है और ये क्या करती है, जब ये सेप्टा आ जाएगा तो ये क्या बना देगा इसे, यूनिलॉक्यूलर ओवरी का मतलब है कि एक चैम्बर है उसमें, और अगर एक गलती से सडनली कभी कभी क्या होता है फॉल्स सेप्टा आ जाता है, तो फॉल्स सेप्टा क्या करता है, इसे टू चैम्बर्ड बना देता है, तो वो क्या हो जाता है उस केस में बायलॉक्यूलर बन जाता है। तो इसका एग्जाम्पल है, आप याद कर सकते हैं मैप से, जैसे हमने ये मैप से PLACENTATION के टाइप्स भी बताए थे, वैसे ही पेराइटल के आप मैप से याद कर सकते हैं। M stand for mustard, A stand for argemone, तो एंड पी पेराइटल जो बताया था पेराइटल, पेराइटल में आपको रेप्लम याद रखना है। नेक्स्ट है हमारा फ्री सेंट्रल। फ्री सेंट्रल से ही आप टर्म से याद रख सकते हो तो कि ओव्यूल जो होंगे ओव्यूल्स वो हमारे फ्री सेंट्रल एक्सिस पे बॉर्न करेंगे, और यहाँ पे जो है कोई भी सेप्टा नहीं होगा, तो सेप्टा एब्सेंट होंगे, और ये यूनिलॉक्यूलर क्योंकि सेप्टा है ही नहीं, वॉल्स है ही नहीं, तो कोई लॉक्यूल्स नहीं होंगे, तो ये वन चैम्बर। तो इसका आप ऐसे ही याद रख सकते हैं। फेसबुक पे हम क्या करते हैं, डीपी लगाते हैं, तो एफ यहाँ पे free central, DP, DP dianthus and primrose. So free central का आप ऐसे याद रख सकते हैं। Then है हमारा बेसल। बेसल में क्या होता है कि प्लेसेंटा कहाँ पे डेवलप होता है, ओवरी के बेस पे डेवलप होता है प्लेसेंटा। तो ये जैसे ये ओवरी है हमारी, उसके बेस पे जो प्लेसेंटा डेवलप होता है ये ऐसे, तो इसे बेसल कहते हैं। इसमें सिंगल ओव्यूल होता है, जैसे ये दिख रहा है आपको एक ओव्यूल है ये। तो इसके एग्जाम्पल आप कैसे याद रख सकते हैं, sun blessed Mary, sun means sunflower, blessed यहाँ क्या शो कर रहा है कि बेसल PLACENTATION है and Mary is marigold. तो ये हो गए हमारे एग्जाम्पल्स। तो आपको कैसे पता चलेगा, मार्जिनल का पी आप याद रखेंगे, एक्साइल का टैल्क से याद रखेंगे, tomato, lemon, China rose, talc A क्या है यहाँ पे एक्साइल। Then हमारा है पेराइटल, पेराइटल यहाँ पे मैप से याद रखेंगे, पी पेराइटल, एम और ए क्या है मस्टर्ड और argemone. Then free central DP, मैंने बताया था फेसबुक पे डीपी लगाते हैं तो dianthus and primrose, and sun blessed Mary तो सनफ्लावर एंड मैरीगोल्ड। तो ये हमने पढ़ लिए, समझ लिए कि इसमें क्या क्या होता है। So I hope it will help you a lot. So thank you for watching.